Hello my dear students, very good morning and how are you all. कैसे हैं आप सब लोग? एकदम सुबह सुबह वाली ठंडी ठंड बेटा, और बहुत ज़्यादा ठंड, ठीक है। एनसीआर बिल्कुल चिल्ड है बच्चों, जल्दी से लाइव आ जाओ, शुरू करते हैं आज का सेशन। आप सब भी ठंड में उठ चुके होंगे। A lot of students are here, acknowledge yourself on the screen. बहुत बढ़िया बेटा, ठंड खूब अच्छी है, मज़ा करो बेटा, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, घर पे ऐसा फीलिंग आ रही होगी जैसे शिमला में हो। Very good morning, very good morning, very good morning. कैसे हैं बेटा हर्ष, कैसे हैं Ranjeet, how are you? Ram Ram बेटा, राम राम। Noori Musharraf, yes sir, greeting to all of you. Kishan कैसे हैं? Indrajeet good morning. सो बच्चों एक बार सेशन को फटाफट से लाइक और शेयर कर दो, शुरू करते हैं आज का session. And you know guys, these are going to be the last sessions of this year and 2020 is going to be closed. आज थर्टीएथ हो गया, ठीक है, कल thirty first and this is the second last day of this year. तो जो भी मेमोरीज है बेटा रिकॉल कर लो, कम से कम चीज़ें खत्म होती जा रही हैं। ये वाली साल कैसी रही, मुझे मुझे लगता है कि लाइफ में शायद ही कोई साल को भूल पाएगा। आप सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स कहाँ से लाते हो प्लीज़ बताओ। आ, बेटा Aditya Narayan, we work over the dictionaries बेटा, हम डिक्शनरीज से काम करते हैं ना, ठीक है, मल्टीपल डिक्शनरीज यूज करते हैं बेटा, तब आपके वर्ड्स निकालते हैं। कोई ऐसी छुपी हुई बात थोड़ी है कि हम मतलब कोई वो थोड़ी है आ, मतलब पूजा पाठ करने वाले पंडित की भाई मंत्रों से बना लेते हैं बेटा। डिक्शनरीज है बहुत सारी, ऑक्सफोर्ड हो गई, कैम्ब्रिज है, ठीक है, और आ, बेटा एक आती है आ, मतलब लेक्सिको करके डिक्शनरी है, ठीक, कोलिंस की डिक्शनरी है, कई सारी डिक्शनरी को बेटा कंपाइल करके रखते हैं हम लोग और उनसे आपके वर्ड्स निकालते हैं, ठीक है। Mithilesh good morning, good morning. हाँ हाँ बच्चों, रंजीत और मेरी भी तो सुबह आप सबको देख के होती है। <laughs> क्या सही है, आपकी सुबह मुझे देख के होती है तो मेरी आप सबके फोटोज देख के होती है, सबके डीपी लगे हुए हैं। बढ़िया बढ़िया, चलो शुरू करते हैं बेटा, ठीक है, आ जाओ। तो आज का सेशन शुरू करते हैं। देखो बच्चे, आज का सेशन नंबर है 37, you can see. तो बच्चों आज तक हम छत्तीस, थर्टी सिक्स सेशंस कंप्लीट कर चुके हैं और बस मैं चाहता हूं गॉड ग्रेस ये सेशन ऐसे ही चलते रहें और हम लोग बेटा इन सेशंस की मदद से सारे एग्जाम्स को क्वालिफाई करके आ जाए। आज आपकी फर्स्ट क्लास है मिथिलेश, कोई बात नहीं है बेटा, आज से ही शुरू करो। और देखो आज बहुत सारे बच्चे नए होंगे क्योंकि मेरे पास कल बहुत सारे बच्चों के नोटिफिकेशंस आए कि सर हमें ऐड कर दो, तो मैंने उन सबको ऐड किया है। तो जितने बच्चे नए हैं उन्हें मैं बस एक बार बता दूं बेटा, जहां से आप शुरू करें वोकैब वही आपका फर्स्ट डे होगा, बस आप ये समझ जाओ, ठीक है। आपको इससे पहले वाली पीडीएफ्स के लिए कुछ बच्चों ने मुझे कहा सर कि मुझे बाकी सारी पीडीएफ्स की भी जरूरत है। I suggest you all कि बेटा आप बिल्कुल भी चक्कर में ना फंसो, क्योंकि ऐसा नहीं है कि उन वाली पीडीएफ से पढ़ के आप वोकैब ज्यादा याद कर लेंगे, ठीक है। तो आपको कोशिश ये करनी है कि जो आपका पहला दिन है आप वहां से कंटिन्यू करें, आज के सारे वर्ड्स याद करें, आज की वीडियो देखें, ठीक है, और आज से ही बेटा अपना डे वन मान के आप चलें, ओके।
हाँ बेटा बिल्कुल अपने रिजोल्यूशन सेट करें और बिल्कुल उनको सेट करके रखें बेटा और करके दिखाएं नेक्स्ट ईयर में कुछ ना कुछ। ओके, let's see, शुरू करता हूं। तो बच्चों एक बात अपने दिमाग में बिल्कुल बिठा लो, वोकैब की बात अमित सर के साथ डेली सुबह आठ बजे, ठीक है। तो डेली सुबह आठ बजे बच्चों हम मिलते हैं किसके साथ, vocab ladder इस सेशन के साथ में, ठीक है। तो चलो शुरू करता हूं। ये बच्चों हमारा टेलीग्राम चैनल है, join this channel for all the PDFs notification updates. इस सबके लिए बेटा आप इस टेलीग्राम, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे, आज ज्वाइन करेंगे और अभी ज्वाइन करेंगे, ठीक है। हाँ एक मिनट लगेगा बेटा, क्लिक करके इसको ज्वाइन करो, so you will get all those things from there. Apart that बच्चों you can install और एप्लीकेशन online benchers, हमारी एप्लीकेशन online benchers बेटा इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करो, so you can check all the courses. जितने भी हमारे कोर्सेज हैं बेटा, फोर्थ कमिंग कोर्सेज हैं, वो सारे के सारे कोर्सेज बेटा आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो जितने कोर्सेज पाइपलाइन में है, we are eagerly waiting for the test sir. बेटा बिल्कुल होगा, फोर्टी सेशंस के बाद होगा, तो टेस्ट आपको देना है, तब अपने आप को प्रूव करना है कैसा होगा। आ, बेटा मॉक टेस्ट कब आ रहा है आशीष? फोर्टी सेशंस के बाद आएगा बेटा, जब हम दस सेशन करा लेते हैं ना तब टेस्ट लेते हैं बेटा, ओके। हाँ link is in the description box बेटा, बिल्कुल सही बात है, लिंक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है। अबाउट मी, मेरा नाम है डॉक्टर अमित सिसोदिया, मैंने पीएचडी किया इंग्लिश लिटरेचर में, ग्यारह साल से ज्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है, एक लाख से ज्यादा स्टूडेंट को बेटा मेंटोर कर चुके हैं और C D S, C A P F ये सारे के सारे एग्जाम बेटा पढ़ा चुके हैं, ओके। चैनल बहुत अच्छे Neha Shukla, so now you will get all the PDFs बेटा, आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी, ठीक है। ये बच्चों आपको जो कल सरप्राइज कहा गया था कि आपका सरप्राइज है, so this is the surprise ना you can say बेटा, ये है न्यू ईयर सेल। और आपको मैं बता दूं बेटा, online benchers आपको दे रहा है twenty one percent discount on all the courses. पहले बात समझ लो बेटा, हमारे जितने भी कोर्सेज हैं, ईयर कौन सी है बेटा दो हज़ार इक्कीस, और इसलिए डिस्काउंट कितना है इक्कीस परसेंट, देख रहे हो। तो बेटा twenty one percent discount on all the courses, आप कोई सा भी कोर्स यदि हमारा लेते हैं तो आपको बेटा पूरा इक्कीस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, ठीक है। ये इक्कीस इसीलिए शुरू किया गया बेटा कि इक्कीस में कुछ नया हो जाए, इक्कीस से ही शुरुआत हो जाए, ठीक है। और हम लोगों ने तो ट्वेंटी ट्वेंटी में जब सब लोग रिसेशन में थे, then we started online benchers, और आप सब लोगों ने इसको इतना फेमस कर दिया। We are really thankful to all of you, I am really thankful बेटा। हम पूरा चैनल सच में आपके लिए बहुत थैंकफुल हैं कि आप लोग लगातार आते हैं। हम लोग तो मेहनत करें सिर्फ कंटेंट देने में, लेकिन ये आपका भी बेटा हमारे लिए डिवोशन है कि आप लोग लगातार बिल्कुल टाइम पे हमारी क्लासेस में आ जाते हो। And I am really thankful to you all बेटा, बॉटम ऑफ the heart बिल्कुल मैं कहता हूं कि आप लोगों ने बेटा हमारे लिए बहुत कुछ किया है, ठीक है। तो इक्कीस परसेंट बेटा बस कोड यूज कर लेना ओ बी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। इस कोड के बाद बेटा आपको इतने परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलो अब शुरू करते हैं आज का सेशन।
Vocabulary का reading booster session and comprehension बेटा दोनों चीजें रीडिंग बूस्टर एंड कॉम्प्रिहेंशन होगा, ठीक है। आज की कोटेशन देख लेते हैं क्या है बेटा। देखो पॉजिटिव कोटेशन है, बिल्कुल सही बात है बेटा, मॉर्निंग है, मॉर्निंग हमेशा पॉजिटिविटी से भरी हुई ही होती है, ओके। क्या है, positive thinking will let you do everything better than negative thinking will. बेटा बिल्कुल सही सी बात है कि पॉजिटिव थिंकिंग आपसे हर वो काम करा देती है जो नेगेटिव थिंकिंग नहीं करा सकती है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं कि पॉजिटिव एनवायरनमेंट में रहो। अच्छे कामों की शुरुआत मॉर्निंग में ही क्यों करते हैं, because everywhere is positivity, you see the positive things. तो बेटा पॉजिटिव थिंकिंग के साथ ही जीना चाहिए और हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए, क्योंकि बेटा एक सीधी सी बातें हैं ना, प्रॉब्लम सबके साथ है। एक लाइन तो मैं आपको कहता हूं ना कि सर्कमस्टांसेस नेवर फेवर, बेटा सर्कमस्टांसेस कभी किसी को फेवर करती ही नहीं है। ये तो आप बिल्कुल जुड़ जाओ, मान लो बात को कि सर्कमस्टांसेस फेवर नहीं करती हैं, आपको उनके अकॉर्डिंग बेटा काम करना होगा, you have to prove yourself, ठीक है। Well done. Idioms and grammar practice कहां से करें कन्हैया? ईडियम्स के लिए तो बेटा ये जो क्लास चलती है यही कराते हैं। ग्रामर के लिए आपको डेली क्लास मिल जाती है बेटा, कितने बजे? शाम को पांच बजे, फाइव पी एम। बेटा डेली सीडीएस की आ, हम क्लास कराते हैं। बच्चों सुनो, मैं सीडीएस की पांच बजे से चार तारीख जनवरी फोर्थ ऑफ जैन से बेटा एक नई सीरीज लेके आ रहा हूं, पावर पैक सीरीज होगी और पूरे मतलब बीस दिन के लिए छह सौ क्वेश्चंस कराएंगे, सब कुछ होगा उसमें, रीडिंग एबिलिटी, ग्रामर, वोकैब सब कुछ होगा। तो बेटा उस सीरीज को आप जरूर ज्वाइन करें शाम को पांच बजे से, ओके। हाँ बेटा नितेश सीएपीएफ का थोड़े दिन बाद लेके आएंगे। आ जाओ बेटा शुरू करते हैं। देखो एक चीज और समझ लो, on this day in history, बेटा हिस्ट्री में आज के दिन क्या हुआ था देखो 1943 में Subhash Chandra Bose raise the flag of Indian independence at Port Blair. बेटा पोर्ट ब्लेयर पे इंडियन इंडिपेंडेंस का आज के दिन फ्लैग फहराया गया था 1943 में, किसने? सुभाष चंद्र बोस ने। तो ये बेटा ये आज का दिन था, हिस्ट्री में इसे भी नोट कर लेना, ठीक है। आज नेक्स्ट बात करते हैं। अब बच्चों शुरू होता है हमारा सेशन, एक बार सब लोग थम्स अप कर दें। वेल डन बच्चों, वेल डन, बहुत बढ़िया। एक बार सब लोग थम्स अप कर दो। ये आज की एक इंफॉर्मेशन हुई है ना, हमारी वोकैब से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इंफॉर्मेशन तो बेटा इंफॉर्मेशन ही है। मैच द फॉलोइंग जल्दी से करके दिखाओ। बाकी बच्चों को आंसर कर देना, जो बच्चे पहले दिन जुड़े मैं आपको बता देता हूं बेटा, ऐसा ही कल फिर आप टेस्ट देंगे। ये टेस्ट बेटा डेली होता है, ठीक है। आप जो आज पढ़ेंगे इसका टेस्ट कल होगा। हम दो तरीके के टेस्ट लेते हैं, एक होता है आपका वोकैब टेस्ट और एक होता है आपका रीडिंग टेस्ट, ठीक है। तो बेटा डेली आपको ये टेस्ट देना पड़ता है, तो अगर आप मिला सकते हैं तो मिला लें, वरना एक मिनट का वेट करें, अभी ये टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा फिर दूसरा वाला, ठीक है। हाँ बेटा अभी यादव सीडीएस के मैराथन लेके आएंगे, लेकिन एग्जाम के पास में बेटा, ओके।
बहुत अच्छा आंसर। आज सबसे पहले आंसर दिया रोहितास ने, बहुत अच्छे। सेकंड नंबर पे नूरी मुशर्रफ, बहुत बढ़िया। देखते हैं कितने बच्चे जल्दी आंसर दे पाते हैं। C E A B D, C E A B D, C E A B D, क्या बात है, ऐसा लगता है कि बिल्कुल रट के आते हो अब तो। क्यों बच्चों मजा आ रहा है ना भाई, रट के आते हो बिल्कुल पीडीएफ एकदम, मतलब कोई गलत होने के लिए तैयार नहीं है। वेल डन बच्चों, C E A B D is the correct sequence, बहुत अच्छा। I appreciate your performance बेटा, बहुत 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 बढ़िया, बिल्कुल सही। इसे कहते हैं बच्चों मेहनत और द हार्ड वर्क और लगातार कॉन्टिन्यूटी। लेट्स सी, हिएटस होता है बेटा, ये बताया था ना हाइटस इंटरप्रिटेशन। किसी बच्चे ने पूछा था कैसा नाउन है बेटा, काउंटेबल नाउन है, मैंने आंसर भी दे दिया था, ठीक है। इंसीडियस मतलब होता है स्टील्थी, छुप छुप के करना। फ्रेंड था ना इंसीडियस फ्रेंड बेटा, याद आ रहा होगा कि उससे तो एनिमिक ज्यादा अच्छा होता है, ठीक है। विट्रियोलिक याद आया, बहुत खतरनाक, मोर्डेंट, ठीक है। डिबिलिटेटिंग कमजोर कर देना, इनफीबलिंग होगा, और रिजेंटमेंट मतलब डिसकंटेंट होगा। बहुत बढ़िया, वेल डन बच्चों, वेल डन, बहुत अच्छे। लेकिन देखो सब लोग आंसर लिखा करो, ऐसा ना हो कि कुछ कम बच्चे आंसर लिखें। कीर्तिका बहुत बढ़िया, C E A B D, well done बेटा, वेल डन, वेल डन, बहुत अच्छे। आ जाओ बेटा, नेक्स्ट ट्राई करते हैं। आज जल्दी से बताओ करेक्ट स्पेलिंग क्या है बेटा। इनट्रांजिजेंस, क्या करेक्ट स्पेलिंग होगी? ब्रेक, स्टॉप, पॉज, बिल्कुल सही बात है, वेल डन। हाँ बेटा, हॉरर मूवी भी हो सकती है बिल्कुल इस सेंस में, बहुत बढ़िया। जल्दी से मार्क करो बेटा, मार्क इट वेरी फास्ट। एकदम देखो आ, कैसे जाती है बेटा स्ट्रिप भाग के बहुत तेजी से, इतने सारे बच्चे आंसर करते हैं एक साथ, बिल्कुल। इंट्रांजिजेंस बेटा, third will be the correct answer, well done, third is the correct spelling we have, well done बच्चों। आ जाओ नेक्स्ट, नेक्स्ट ट्राई करो बच्चों। ये दो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो पढ़ के आया होगा वो आंसर देगा। Border stand off with China started in the month of, कब हुआ था बेटा border stand off with China, आ, किस मंथ में? अप्रैल, जुलाई, मई या मार्च? बेटा बताओ क्या आंसर होगा। बहुत बढ़िया, वेल डन। इससे कहते हैं रीडिंग, रीडिंग भी आप करके आते हो। नेहा एकदम सही आंसर, रजनी बेटा ये भी आंसर करो अगर आपने पैसेज पढ़ा है तो। जो बच्चे नए वो सुन लो बेटा, एडिटोरियल आपको आज मिल जाएगा, आप आज वाला एडिटोरियल पढ़ेंगे और कल आप ऐसे ही आंसर्स करेंगे, ठीक है। वेल डन बच्चों, क्या आंसर होगा? April will be the correct answer, well done, April will be the correct answer, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, A will be the correct answer, बहुत अच्छे। Next question, which of the following state in the disagreement with the center? Punjab, Maharashtra, West Bengal और हरियाणा।
जय हिंद, जय हिंद माधुरी, जय हिंद बेटा। आंसर करो बेटा, क्या आंसर होगा? रजनी कुमारी क्वेश्चन इसलिए गलत हुआ होगा क्योंकि आपने पैसेज नहीं पढ़ा होगा बेटा, ठीक है ना। पैसेज पढ़ते तो आंसर ए निकल के आता, ओके, क्योंकि ये क्वेश्चन के आंसर बेटा पैसेज से हैं। बिल्कुल सही, बढ़िया। इसका मतलब West Bengal is the correct answer. देखो बच्चों, एक बड़ी आसान सी बात समझो, आपको हर टीचर ये कहता होगा ना कि रीडिंग करो, रीडिंग करो, रीडिंग करने से रीडिंग सुधरती है। अगर रीडिंग अच्छी हो जाए तो कॉम्प्रिहेंशन अच्छा हो जाएगा, क्लोज टेस्ट अच्छा हो जाएगा, पैरा जंबल्ड अच्छा हो जाएगा। बेटा वही तो मैं बता रहा हूं, होता क्या है कि किसी के कहने से हम नहीं करते हैं, लेकिन अगर हमें यह पता हो कि वो हमारे लिए होमवर्क है एंड हमें कल सबके सामने प्रूव करना है तो बेटा हम कर देते हैं। अगर हम इन सेशंस को लगातार पढ़ते रहें कम से कम दो महीने, तो आप यकीन माने बेटा आपकी रीडिंग हंड्रेड परसेंट इंप्रूवमेंट होगी। और देखो यहाँ बहुत सारे बच्चे हैं, सच बताओ बच्चों कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको लगता है कि विद इन 36 सेशंस में आपको रीडिंग में और बेटा वोकैब में इंप्रूवमेंट लगा है? जल्दी से बताओ बेटा, क्योंकि आप देखो प्रीवियस ईयर भी आप करते होगे। फटाफट आंसर करो, कितने बच्चे हैं, बस हैंड रेज कर दो, थम्स अप कर दो, उसी से बेटा हमें कंसेंट मिल जाएगी। जिनको ऐसा लगता है कि सर बहुत बढ़िया से लग रहा है और सिर्फ 36 सेशंस अभी हुए हैं, 37 तो आज है ना, जब ये सेशन 100 होंगे तो बेटा आप ये कह देंगे सर वोकैब में तो कभी भी प्रॉब्लम आती ही नहीं है। Well done, well done, well done, बहुत बढ़िया। देख रहे हो ना बच्चों, तो जितने बच्चे नए जुड़े हैं बेटा आप देख सकते हो, ठीक है, आ, बहुत अच्छे बेटा, चलो तो आप समझ गए। तो बेटा आपको भी ऐसा ही कुछ मिलने वाला है, घबराओ मत, लेकिन पढ़ो इनको बच्चों। हम तो कहते हैं कि आप सजेशंस दो, हम आपके सजेशन पे काम करेंगे बेटा। और मैं देखो पर्सनली vocab ladder पे खूब अच्छे से काम कर रहा हूं, आप सबको जो भी सजेशन है सब पूरा करते हैं, चाहते हैं कि आपकी वोकैब बहुत अच्छी हो जाए। आ जाओ आ, बेटा, daily the Hindu vocabulary and the Hindu अब शुरू होता है। जितने बच्चे आज पहले दिन जुड़े हैं उनके लिए क्लास अब से शुरू होगी बेटा। आ जाओ, शुरू करता हूं। पहला वर्ड देखो, समझते जाओ बच्चे, बढ़िया से समझना, वर्ड्स को याद करना, पिक्चर्स आपको मिलेंगी, कुछ तो याद रहेगा बेटा। रिवेलरी, रिवेलरी क्या होता है समझो। यहां कुछ लोग दिखाई दे रहे हैं, एक बड़ा सा मग है, स्ट्रिप्स उड़ रही है बेटा, स्टार्स लगे हुए हैं, इसका मतलब कैप भी लगा रखे, पार्टी का टाइम है, बिल्कुल पार्टी टाइम है। आज का आज है बेटा थर्टी, कल हो जाएगा थर्टी फर्स्ट, सबको पता है कल सब लोग पार्टी में बिजी हो जाएंगे शाम को, बिल्कुल सही बात, बहुत बढ़िया। तो याद आ गया बेटा क्या है रिवेलरी। रिवेलरी मतलब क्या होगा, आमोद प्रमोद लिखा गया बेटा हिंदी में, अच्छा वर्ड नहीं लग रहा, इंग्लिश में पढ़ो। Noisy fun usually involving a lot of eating and drinking, मतलब अब आप समझ गए बेटा थर्टी फर्स्ट की जो पार्टी होगी उसे आप क्या कह सकते हो, रिवेलरी। कल का तो याद हो गया, एक वर्ड तो बिल्कुल दिमाग में सेट हो गया ना। अब बेटा कल तक आप जितनी भी बात करें, आप ये बात करें जहां भी पार्टी की बात है आप क्या यूज करेंगे, रिवेलरी। समझ गए बेटा, एक वर्ड तो रिप्लेस करो भाई, हम क्या कहेंगे, कल तुम्हारी पार्टी कहां है, तो आप ये याद करो कि पार्टी के साथ रिवेलरी वर्ड जोड़ दिया, यानी कि एक वर्ड अब आपको हमेशा के लिए याद हो गया। कल तक थर्टी फर्स्ट तक बेटा रिवेलरी जोड़ के रखो साथ में, ठीक है। तो रिवेलरी मतलब क्या हुआ, देखो We could hear sounds of revelry from next door. ये बेटा कल आपको बहुत सुनने के लिए मिल जाएंगी कि अगले वाले डोर से बहुत शोर शराबे की, पार्टी की, म्यूजिक की बहुत सारी साउंड्स आ रही थी, that is called the revelry, ठीक है। Youngsters are eagerly waiting for revelry on thirty first. बिल्कुल हर्षिता, यही है एग्जाम्पल है। आ जाओ बेटा नेक्स्ट समझो। The revelries next door kept me awake all night. बिल्कुल सही बात है, कल ऐसी ऐसी पार्टियां होंगी आपके घर के पास में कि हो सकता है बेटा आप भी रात को बारह बजे तक ना सो पाओ, ठीक है। तो आप ये कहोगे यार क्या रिवेलरी है, सोने ही नहीं देते हैं, that is called a revelry. समझ आ गया, the revelries next door kept me awake all night. I think so आपको वर्ड क्लियर हो गया होगा, और मुझे ऐसा लगता है कि ये तो आप बिल्कुल नहीं भूलोगे क्योंकि कल थर्टी फर्स्ट है और कल तक के लिए वर्ड फिक्स हो गया पार्टी प्लस रिवेलरी, ठीक है। जितनी बार दिमाग में पार्टी आए उतनी बार रिवेलरी जरूर बोलना, ठीक। हाँ बेटा पूरी सही बात है नूरी मुशर्रफ, एकदम वेल बढ़िया बच्चे। I have not planned any revelry for new year. क्या बात है सौरभ मिश्रा, ठीक है बेटा तो प्लान कर लो। Where is your revelry place? नहीं बेटा देखो रिवेलरी खुद एक नाउन है तो उसके साथ प्लेस लगा के तो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। वेयर is your revelry कर लोगे तो अभी भी काम चल जाएगा। आ जाओ बेटा नेक्स्ट बात करते हैं, तुम्हारा आमोद प्रमोद कहाँ होने वाला है, <laughs> ठीक है आ जाओ। एग्जाम्पल कहता है बेटा एडिटोरियल में बड़ा अच्छा सा, this year however the COVID nineteen outbreak disrupted, क्या कर दिया बेटा, डिस्टर्ब कर दिया द रिवेलरी को, यानी कि सारे एंजॉयमेंट को, forcing the government to order citizens to be sequestered in their homes. बेटा ये अभी वर्ड आएगा तब आपको उसका मीनिंग बताएंगे, ठीक है। तो क्या करना है बेटा, अपने घरों में रहना चाहिए। वैसे मीनिंग समझ आ गया होगा कि अपने घरों में बिल्कुल बने रहें, बाहर ना निकले। तो सारी की सारी रिवेलरीज को डिसरप्ट किया गया इस बार, सारे के सारे, जैसे आपका कावड़ लाना था, मैं कल भी देख रहा था बेटा, और कई सारी यात्राएं थी, जैसे आ, भोले बाबा की यात्रा पे जाते हैं, पता नहीं क्या क्या बता रहे थे बेटा, मैं न्यूज़ व्यूज कभी देखता हूँ, तो वो सब बेटा बंद कर दी गई रिवेलरी, ठीक है। आगे चलो आ जाओ नेक्स्ट पर ट्राई करते हैं बेटा। रिवेलरी के सिनोनिम क्या होते हैं? कैराउजिंग होगा बेटा, पार्टी होती है कैराउजिंग, ओके, और पार्टिंग बड़ा आसान है, ठीक है। एब्स्टिनेंस मतलब होता है किसी भी चीज से बेटा दूर हो जाना, याद आ रहा है, मतलब नेग्लेक्ट कर देना कि मुझे नहीं करना, ठीक। अब सुनो बच्चों, पिक्चर से तो हमने याद करा लिया, ठीक है। <laughs> आ जाओ बेटा नेक्स्ट बात करते हैं। क्या हो गया बेटा दिव्या, पार्टी यूं ही चलेगी, बहुत बढ़िया। तो बेटा ये कह दो रिवेलरी यूं ही चलेगी। क्यों माधुरी, एक अच्छा वर्ड हो गया बेटा, ऐसे कह दो पार्टी यूं ही चलेगी से अच्छा होगा, आप ऐसे कह दो रिवेलरी यूं ही चलेगी, तुम्हें सोना सो मत सो। आ जाओ। तो बेटा देखो रिवेलरी क्या है, एक इसमें ज्वेलरी की साउंड आती है, तो jewellery your buy jewellery when you are in revelry, सही बात है बेटा। जब आप पार्टी करते हो, खुश होते हो, पैसे होते हैं, तो आप ज्वेलरी भी खरीद लेते हो, तो ज्वेलरी की खुशी में आपने रिवेलरी कर दी। वेल डन बेटा, वेल डन, बहुत बढ़िया।
हाँ बेटा बॉल बाल पार्टी होगा, बहुत बढ़िया, रेव पार्टी होगा, आपने सुना होगा वो वर्ड हमने आपको पढ़ाया था। देखो आगे बेटा सीक्वेस्टर्ड, बेटा आगे ना सीक्वेस्टर्ड, सच में बता रहा हूं बेटा बहुत अच्छा वर्ड है। देखो एक बात मैं आपको बताऊं यार, वर्ड्स ना बिल्कुल सच में समझो मोती जैसे होते हैं यार। मतलब I really feel कि देखो जब हम काम करते हैं, मैं भी अब काम कर रहा हूँ वोकैब पे बहुत ज्यादा, पहले अपने लिए याद कर लिए, मतलब अब पर्सनली ऐसा फील होता है कितने अच्छे अच्छे शब्द हैं जिनका यूज करके हम कितने आगे निकल सकते हैं। देखो एक बात सोचो बेटा, एकांत और पृथक, ठीक है, आप अभी तक क्या कहते थे कि मैं एलोन फील कर रहा हूं, मतलब एलोन हूं, अकेला हूं, या मैं लोनली फील कर रहा हूं, ठीक है, इससे ज्यादा हम बोलते ही नहीं थे। अगर हम ऐसे भारी भरकम वर्ड्स को यूज करें, sequestered, I am feeling sequestered, तो बेटा देखो पा, पा रहे हो ना मीनिंग क्या कितना अल्टीमेट है। देखो quiet and far away from people, लोगों से अलग होना, ठीक है। नेक्स्ट देखो to separate and store a harmful substance in a way that keeps it safe, मतलब किसी चीज को बेटा ऐसी जगह रख देना कि वो सेफ रहे, ओके, uh, खराब ना हो जाए। आ जाओ देखो बच्चों, I found a sequestered spot, देखो कितना अच्छा अल्टीमेट वर्ड है, किसी से बोलोगे भी तो कहेगा कहां से ढूंढ के लाते हो। देखो I found a sequestered spot in the park and lay down with my book, मतलब एक बड़ी एकांत सी जगह मिली और मैं किताबों के साथ लेट गया, ठीक है। I am happy to be sequestered, बहुत बढ़िया, I really feel sequestered. बेटा ईडी लगाओ मुकेश, ईडी लगाओ, वेल डन। अब बच्चों बताओ मजा आ रहा है ना कि देखो कितने अच्छे वर्ड हैं, जिस वर्ड के लिए आज तक हमें कुछ नहीं सोचा था, कितना बढ़िया बढ़िया एडजेक्टिव है। देखो अ ग्रोइंग फॉरेस्ट, ठीक है, sequesters carbon and gives off oxygen. क्या होता है बेटा, जो ग्रोइंग फॉरेस्ट होता है ना, सीक्वेस्टर्ड कर देता है कार्बन को एंड गिव्स ऑफ ऑक्सीजन, बहुत सारी ऑक्सीजन आपके लिए प्रोड्यूस कर देता है, ठीक है। तो समझ आ रहा है बेटा, सीक्वेस्टर्ड कर देना, कंटेन कर देना, रोक लेना या अकेले में चले जाना, ठीक। अब देखो कितना सही है ना, ठीक है, अमित सर से मांग के लाई हूं, क्या बात है बेटा, बहुत सही है। दिव्या ऐसे ही बोलना, बहुत अच्छे। आ जाओ तो अब देखो क्वेश्चन निकल निकल गया कि forcing the government to order citizens to be sequestered in their homes, वो अपने घरों में बने रहें। बेटा ये वर्ड अगर नहीं होता हमारी लाइफ में तो हम कैसे कहते हैं, sit, live, stay in their homes, अपने घरों में बने रहो। तो सीक्वेस्टर्ड is there, मुझे लगता है ये भी वर्ड नहीं बोलोगे, कितना सही कनेक्ट होता है, रिवेलरी हो गया बेटा, सीक्वेस्टर्ड हो गया। आप इसे ऐसे कह सकते हो कि कोविड नाइनटीन की वजह से कल सर रिवेलरी कहां होगी, कल तो सीक्वेस्टर्ड होगा। <laughs> क्यों बच्चों, मतलब हम इंग्लिश में ना बना पाए, हिंदी में ही बोल दो कि सर कल रिवेलरी कहां होगी, कल तो सीक्वेस्टर्ड होगा। मतलब कोई पार्टी कहां मना पाएगा, सब जगह तो बैन है, सब लोग अकेले अकेले एकांत में पड़े रहेंगे। That is called the sequestered. Well done बच्चों, बहुत बढ़िया। अब आ रहा है समझ, देखो सीक्वेस्टर्ड का मतलब क्या है बेटा, सेक्लूडेड होता है, सेक्लूजन आपको पता था, एकांत होता है, ठीक है। सेक्लूजन आपने पढ़ा होगा बहुत ज्यादा बेटा, विलियम वर्ड्सवर्थ के साथ में वर्ड। क्वाइट माने शांत होता है, ठीक है। अपोजिट क्या हो जाएगा बेटा, नोइजी हो जाएगा, पब्लिक हो जाएगा, ये कहलाएगा अपोजिट, ठीक है। अब सुनो कैसे बना है, हाँ बेटा बिल्कुल सेपरेट कर देते सीक्वेस्टर्ड फीलिंग को। आ जाओ, सीक प्लस क्वेस्ट, देखो सीक माने खोज करना, क्वेस्ट माने होती है किस चीज की प्यास, ठीक है। तो those who seek to find something as a part of quest have to leave the society और सेक्लूड देमसेल्फ फ्रॉम it. समझ आ गया? जैसे ही आपकी क्वेस्ट होती है ना कुछ सीक करने की, तो बेटा आपको सोसाइटी को छोड़ देना पड़ता है, आप अकेले में रहना शुरू कर देते हैं। That is called the sequesters. The officer posted in Siachen were sequestered from the world. बिल्कुल सही बात है बेटा। In the world of chaos I prefer a sequestered place for my peace. बहुत बढ़िया बेटा, पीस की स्पेलिंग गलत है, बस पी ई एस सी आएगा बेटा, ठीक है। सब्सिडियस रिटेन बाद ज्वाइनिंग में मैं रजिस्टर करने के उनकी तरफ से रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन का मेल नहीं आता बेटा। डैन इसके बारे में नहीं पता होगा बेटा मुझे अभी, ठीक है ना। आप इतना करो कि आप हमारे जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर कॉल कर लो, ठीक है। I am sequestered 2013 to बेटा I have been sequestered होगा ना, कब से कब तक। आ जाओ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, आ जाओ। नेक्स्ट है बच्चों एक्स्ट्राडाइट, बहुत बढ़िया वर्ड है एक्स्ट्राडाइट। ये वाला वर्ड बेटा प्रीवियस ईयर में आया हुआ वर्ड है एक्स्ट्राडाइट। सुन लो क्या है। एक्स्ट्राडाइट एक वर्ब होती है जिसका मतलब होता है बेटा अपराधी देना। मतलब अपराधी देना क्या होता है, जैसे आपने सुना होगा कि इंडिया में कुछ लोग मिल गए जो पाकिस्तान के थे, आपने उनको पकड़ के पाकिस्तान पहुंचा दिया कि भाई यहां के यहां रहो, ठीक है। तो इसको कहते हैं एक्स्ट्राडाइट करना। देखो बेटा क्या है, to make someone return for trial to another country और state where they have been accused of doing something illegal. समझ गए? मानो यहां का क्रिमिनल है, अब आपका नीरव मोदी है बेटा, अगर वो ब्रिटेन से यहां लाया जाता है तो ब्रिटेन उसको क्या करेगा, एक्स्ट्राडाइट कर देगा कि इन्होंने तुम्हारे यहां फ्रॉड करा है तो पकड़ो इनको, ठीक है, और इनसे वसूली करो जो भी बातें हैं। तो that is called sequestered nature of mind, ठीक है बच्चों, ओके आ जाओ बेटा, well done. Sequestered is opposite of revelry, बेटा आप ऐसा कह सकते हो, मैं ना किसी सीक्वेस्टर मतलब एकांत होता है, रिवेलरी मतलब शोर शराबा होता है विद सम पीपल, ठीक है, वेल डन बच्चों। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। The British government attempted to extradite the suspects from Belgium. समझ आ गया बेटा, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है अटेम्प्ट प्रयास करती है किसका, टू एक्स्ट्राडाइट करने का द सस्पेक्ट फ्रॉम बेल्जियम, कि उनको बेल्जियम से लेके आओ, हमारे यहां क्राइम किया यहां पकड़ के लेके आओ बेटा, दैट इज कॉल्ड एक्स्ट्राडाइट, ठीक है। नेक्स्ट देखो, he will be extradited to Arizona from Florida, मतलब क्या होगा, उसको एक्स्ट्राडाइट किया जाएगा फ्रॉम एरिजोना टू फ्लोरिडा, क्योंकि उसने क्राइम कहां किया है, फ्लोरिडा में, तो उसका केस कहां चलेगा, फ्लोरिडा में, ठीक है, well done. Newton invented gravitation when he is in sequestered place, ठीक है। Indian army extradite to Pakistan.
ठीक है, सही है, तुम तो पाकिस्तान के पीछे लिखते जाओ सेंटेंसेस, ठीक है, आ जाओ बढ़िया। नेवर बी एक्स्ट्राडाइट, उनको कभी एक्स्ट्राडाइट मत करो, ठीक है। क्या करो बेटा, एक्स्ट्राडाइटेड कर दो उनको, ठीक, और मतलब मतलब उनको वहीं मार दो, आ जाओ। एक्स्ट्राडाइट का क्या मतलब है देखते हैं बच्चों। एडिटोरियल में कहा गया that would allow the local government, ये अलाउ करता है लोकल गवर्नमेंट को to extradite criminals to the mainland, कि एक्स्ट्राडाइट किया है क्रिमिनल्स को टू द मेनलैंड बेटा, मेनलैंड के लिए। समझ आ गए कि जहां क्राइम किया है उनको वहीं भेजो, that is called the word extradite. बच्चों याद हो गया वर्ड एक्स्ट्राडाइट, ठीक है, <clears throat> बहुत अच्छे बच्चों, ठीक है ना, क्या बात है। देखो 160 प्लस लाइव रहते हैं, ओके, 92 सिर्फ लाइक्स हैं, इसका मतलब सेशन में मजा नहीं आ रहा होगा सुबह सुबह, क्यों भाई ऐसा ही लग रहा है ना, ठीक है। मतलब लाइक बटन प्रेस करना ये सब करना तो ऐसे है कि नहीं सर हम क्यों करें, मजा नहीं आ रहा बिल्कुल भी, ठीक है। तो बच्चों चलो लाइक करना बाद में, पर शेयर जरूर कर दो, क्योंकि कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनको जब तक उनका नोटिफिकेशन उनके फोन पर ना पहुंच जाए तब तक उनका उठने का मन ही नहीं करता है। आ जाओ बेटा, वेल डन, आ जाओ, नेक्स्ट ट्राई करते हैं, नेक्स्ट देख लो बेटा। नेक्स्ट है एक्स्ट्राडाइट का सिनोनिम क्या होगा बेटा, डिपोर्ट करना, एक्सपेल कर देना, सब पढ़ा रखे हैं बेटा वर्ड। रिपैट्रिएट करना बेटा, वापस लेके आना, इसका मतलब होता है एक्स्ट्राडाइट करना, भेजना, रिपैट्रिएट लेके आना, ठीक है। आ जाओ। Dite is the root word to for give, so give the extra criminals to their own country, मतलब डाइट क्या है बेटा, रूट वर्ड है ना, देने के लिए, ठीक है। तो आपने कह दिया बेटा कि क्या करना है, देना है एक्स्ट्रा क्रिमिनल्स को to their own country. Extradite बेटा अपोजिट जरूर याद कर देना, रिपैट्रिएट, ये दोनों वर्ड बहुत काम के हैं कि देना और लेना बेटा, दोनों वर्ड्स को ढंग से याद रखेंगे, ठीक है। आ जाओ बेटा, वेल डन, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है बच्चों हाँ डिसेंट। डिसेंट क्या होता है बेटा, ये तो वर्ड सुना होगा, ये मुश्किल वर्ड नहीं है, ठीक है। ये सब लोग क्या कर रहे हैं आजकल, फार्मर है ना बेटा, फार्मर्स भी तो ऐसे आवाज, आवाज उठा के बैठे हैं ना गवर्नमेंट के against, that is called a dissent, ठीक है। क्या है बेटा, मतभेद है गवर्नमेंट के किसके बीच में, फार्मर के बीच में। A strong difference of opinion on a particular subject. अब सही बात है बेटा, जो फार्मर्स को लेके और गवर्नमेंट को लेके एक ही सब्जेक्ट है ना, वो जो हमारा बिल है उसको लेके मतभेद है, ओके। चाइनीज ऑफिशियल, बिल्कुल सही है ईशांत, ऐसे लिख सकते हैं बेटा, आ जाओ, वेल डन। तो समझ गए, तो बेटा हमने क्या करा, डिसेंट कर दिया, यानी कि मतभेद कर दिया, ठीक, आ जाओ। अब हमने कहा voice of dissent begin to rise against the established authority in the 1950s and 1960s, मतलब वॉइस ऑफ डिसेंट मतलब मतभेद की जो आवाज थी वो शुरू हुई, बिगिन टू राइज अगेंस्ट किसके, एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटी के अकॉर्डिंग इन 1950 एंड 1960s में, ठीक है। अब आप ये भी कह सकते हो ना कि voice of dissent begin to rise against the established government यानी कि बीजेपी, ओके, इन इंडिया, आप ऐसे कर सकते हो बेटा। तो कहीं ना कहीं आप समझ पा रहे हो कि आवाज उठा देने को क्या कहते हैं हम बेटा, डिसेंट कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, नेक्स्ट है आपका stability only exist in the country because dissent has been suppressed. मतलब क्या है, स्टेबिलिटी ओनली एग्जिस्ट, मतलब स्टेबिलिटी तभी आ सकती है इन द कंट्री बिकॉज, क्यों, क्योंकि क्या होगा बेटा, डिसेंट हैज बीन सप्रेस्ड। आपने डिसेंट को यानी कि जो मतभेद करे उसको दबा दो, ठीक है। जैसे बेटा बहुत अच्छी सी बात है, कांग्रेस ने भी बहुत सारी बातें ऐसी करी कि जैसे मुद्दे थे तो बेटा उनको चुपचाप शांत कर दिया, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड डिसेंट को दबा दो, हार्मनी बिल्कुल बनी रहेगी, ठीक। मानो आप में से कोई कुछ लिखे, हम उसको ब्लॉक कर दें, हम उसको ब्लॉक कर दें तो क्लास हमारी बड़ी स्मूथ चलती रहेगी। समझ रहे हो ना बेटा, मैं जैसे कैसे क्या कहना चाह रहे हैं। तो डिसेंट करना आपके मतभेद को दबा देना। आप कुछ कहें कि सर सेशन में ऐसा होना चाहिए, हम इसको ब्लॉक मारो, तो सेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। That is called the dissent. Well done बच्चों, वेल डन। आ जाओ नेक्स्ट ट्राई करते हैं। नेक्स्ट देखो बच्चे, एडिटोरियल क्या कहता है, while critics contend that the law essentially curbs dissent, मतलब वाइल क्रिटिक्स कंटेंड करते हैं बेटा that the law essentially curbs, curbs करता है बेटा डिसेंट एंड सिविल लिबर्टीज को। चाइना इंसिस्ट, वो इंसिस्ट करता है China it will help in restoration of stability, कि ये हेल्प करेगा बेटा, हम रेस्टोरेशन कर देंगे किसका, स्टेबिलिटी का, ठीक है। वेल डन बच्चों, टुडे वी आर 175, okay, I am really happy to see the number. और बस अगर नेक्स्ट वीक हमें पता है 200 क्रॉस होगा। देखो बच्चों सही बात है, मुझसे इतने सारे स्टूडेंट डेली जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है। I am trying my best कि मैं उन सबके लिए बेटा उन सबके रिप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। पूरी कोशिश है, मैं आपको बार बार ये कहता हूँ बेटा, इस पूरी मेहनत के बीच में हो सकता है कोई एक ऐसा बच्चा हो जिसका रिप्लाई टाइम पे ना गया हो, ठीक है, तो उसके लिए तो मैं सॉरी ही कह पाऊंगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। वो अपनी चीज़ों को दोबारा से भेज सकता है, पर मैं इतना कह सकता हूं कि अगर आप मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट की यहाँ बात की जाए तो बता देंगे कि किसी ने कभी भी मैसेज किया होगा, वी आर ट्राइंग कि उसको रिप्लाई करें, ठीक। सारा दिन तो बेटा आपके सामने कैमरे के सामने खड़े रहते हैं, उसके बाद थोड़ा सा टाइम बचता है, उसमें कोशिश करते हैं कि आप सब लोगों के जो भी कमेंट्स हैं, आप चाहे वीडियो सेक्शन पे कमेंट डालते हैं या हमारी क्लासेस के बाद कमेंट करते हैं, मुझे कमेंट करते हैं, सबको टाइम दिया जा रहा है, ठीक है। बहुत अच्छे, well done, well done, well done. तो बच्चों एक बार इसी बात पे सब लोग लाइक और शेयर कर दो, और इस सेशन को अब हमें नई साल में बेटा 200 प्लस क्रॉस करवाना है, ठीक है। And that will be only your sole responsibility. Well done, well done. और I am really happy to see you all here. नहीं है वो वर्ड्स जो आपको कहे जाएं कि बेटा इतना अच्छा करने के लिए, मतलब मैं कैसे कहूं कि आप सब लोग बेटा मेरे साथ हो, आ जाओ। डिसेंट का मतलब क्या है बेटा, आर्ग्यूमेंट करना, समझ आ रहा है, ऑब्जेक्शन होगा बेटा। अपोजिट क्या होगा, कंकरेंस करना होता है, ठीक है, या फिर कंसेंसस हो जाता है बेटा। कंसेंसस होता है ना, एक कंसेंसस निकाल लो, एक एग्रीमेंट निकाल लो, ठीक है।
हाँ तो दिस इज here, आ जाओ बेटा अब समझते हैं। देखो एसेंट का मतलब आपने कहा बेटा एकॉर्ड होता है, ठीक, समझ पा रहे हो, एसेंट होता है, एकॉर्ड होता है बेटा, ये सब क्या होता है, सहमति होती है। It means to agree and dissent and discord means होता है डिसएग्री, यानी कि याद करना बड़ा आसान है बेटा, एसेंट याद कर लो, ठीक है, अकॉर्ड याद कर लो, तो इसका मतलब हो गया एग्री। और बेटा डिसेंट और डिस्कॉर्ड का मतलब होता है झगड़ा, डिस्कॉर्ड मतलब झगड़ा होता है। एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड बचपन से जानते हैं कि एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड होगा। वेल डन बच्चों, आ जाओ नेक्स्ट ट्राई करते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा रिकैल्सिट्रेंट, बहुत बढ़िया सा वर्ड है बेटा रिकैल्सिट्रेंट, पढ़ने में भी मजा आ रहा होगा, कैल्शियम जैसी फीलिंग आ रही होगी, ठीक है, कि या तो कैल्शियम भर दिया सर आपने, ठीक। अब बेटा कैल्शियम जैसी फीलिंग आ रही है ना, तो देखो आपको याद भी हो जाएगा। आज्ञा ना मानने वाला, ठीक है। अब होता क्या है बेटा, अगर कोई आज्ञा ना माने तो आप क्या करोगे, आप कैल्शियम खा के कह दोगे अब ताकत आ गई, अब इसको मनवा के मानूंगा, दो तीन चांटे लग जाए चाहे इसमें। So that is called a recalcitrant. समझो ये देखो आदमी है, इस बुल को खींचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये बुल इसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं है बेटा, समझ पा रहे हो, इसी को कहते हैं आज्ञा ना मानना, ठीक। तो ऐसे बेटा वर्ड्स को आप तैयार कर लिया करो, that is called the recalcitrant, ठीक है। आ जाओ, आज्ञा ना मानना। जैसे आप में हो सकता है कि आप अपने घर वालों की बात ना मानते हो, आप इस ऐसे वर्ड्स को बेटा ऐसे यूज करना शुरू कर दो, ठीक है। जैसे कि मेरा भाई बहुत रिकैल्सिट्रेंट है। सुनो मैं आपको एक और तरीका बताता हूं बेटा वोकैब याद करने का। भाई आप घर पे हो, आप ये बोलो मेरा भाई साहब बहुत रिकैल्सिट्रेंट है, मतलब वो किसी की बात ही नहीं मानता है, ओके। तो अब आगे बात समझ, मेरी बहन बहुत रिकैल्सिट्रेंट है, बेटा बहन भी हो सकती है, ऐसा नहीं भाई ही रिकैल्सिट्रेंट हो सकता है। तो आपको अगर इंग्लिश के सेंटेंसेस नहीं याद आते हैं तो इन वर्ड्स को ना आप उनकी पर्सनैलिटीज के साथ भी जोड़ सकते हो कि वो हमारी बात नहीं मानता, रिकैल्सिट्रेंट है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बेटा आपको याद आएगा। आ जाओ, तो unwilling to obey rules, to follow instructions या डिफिकल्ट टू कंट्रोल, जिनको आप कंट्रोल ना कर कर सके, ठीक है। आपने एक बहुत सारे लोगों के कुत्ता पला हुआ होगा और वो जो डॉग होगा वो ऐसा नहीं है कि सबकी बात मानता होगा, एक दो ऐसा होगा जिसको वो कुत्ता देख के नाराज ही रहता होगा, ठीक है। तो वो कह सकता है बड़ा रिकैल्सिट्रेंट है, उसको लेके आ जाओ। तो देखते हैं, he was like a teacher, but भाई ही वॉज क्या था, वो लाइक अ टीचर था। एनकरेजिंग, एनकरेज करता है किसको, रिकैल्सिट्रेंट पपिल को, मतलब ये जो एक पपिल होते हैं ना जो किसी की बात नहीं मानते उसको एनकरेज करता है, ठीक है, वो ऐसा टीचर है। नेक्स्ट देखते हैं, one option is to threaten recalcitrant ministers with the sack. मतलब क्या है बेटा, one option is to threaten, एक ऑप्शन हमारे पास है कि इन्हें डराओ, जो कौन है, रिकैल्सिट्रेंट मिनिस्टर्स हैं, ये जो बात नहीं मानते, जो किसी भी पार्टी में जल्दी से भाग जाते हैं, ठीक है। हाँ बेटा बिल्कुल सही बात है, BJP is becoming a recalcitrant government for farmers, बिल्कुल अच्छा, एकदम ऐसी गवर्नमेंट बनती जा रही है कि फार्मर्स की बात नहीं मानी। एपीएस यादव, बहुत बढ़िया बेटा, गुड मॉर्निंग, थोड़े से लेट आए हो यादव जी, ओके आ जाओ बेटा शुरू करते हैं। अब देखो, अब रिकैल्सिट्रेंट का जो हमने एडिटोरियल में देखा, क्या देखा बेटा, Beijing backed up its efforts, है ना, to bring to heel a recalcitrant opposition. मतलब क्या है कि हील करो, मतलब क्या क्या करने के लिए बेटा, सपोर्ट करने के लिए आ रिकैल्सिट्रेंट अपोजिशन को बाय पासिंग अनदर लॉ, एक और लॉ पास कर दो कैसे भी करके, जिससे जो अपोजिशन है ना, जो हमारी बात नहीं माना, इसको मना लिया जाए, ठीक है।
बिल्कुल सही बात है सौरभ मिश्रा, वेल डन बेटा सौरभ, एकदम सही। कोई भी टीचर क्यों पसंद करेगा ऐसे बच्चों को जो बातें ना मानते हो? आ जाओ तो बेटा अनकॉपरेटिव हो जाएंगे ये लोग, ठीक है, इंट्रैक्टेबल हो जाएंगे बेटा जो इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे, ठीक है। एमिनेबल जिसे आप आसानी से मना सकते हो बेटा, कंप्लाइंट हो जाता है जिसको आप कॉम्प्लाई कर सकते हो, मना सकते हो, ठीक है, बहुत बढ़िया, वेल डन, वेल डन, एकदम सही। Is not good in life, हाँ बेटा राघव बिल्कुल सही बात है। तो अब कम से कम याद तो रहेगा, आपने एग्जाम्पल तो याद रहेगा भाई। सुनो अब देखो आपने कितनी अच्छी बात करते हुए, आप जब तक वो राम मोहन सोहन के, जैसे मैंने कहा रिकैल्सिट्रेंट यूज करो, तो बच्चे क्या करते थे ऐसे लिख देते Ram is a recalcitrant boy, ठीक है। तो उससे क्या हुआ कि राम वाला सेंटेंस हो गया। लेकिन जब हम इस, अ, एग्जाम्पल को खुद की लाइफ से कोरिलेट कर रहे हैं, अपने भाई की, अपनी बहन की, अपने मदर फादर की लाइफ से कोरिलेट कर रहे हैं, अपने रिलेटिव्स या फ्रेंड्स की लाइफ से कोरिलेट कर रहे हैं, उन्हीं का नाम लिख रहे हैं, ठीक है, तो <coughs> वर्ड याद करने की श्योरिटी हो जाती है, ठीक है। आपका कोई दोस्त हो सकता है आपकी बात ना मानता हो तो आप कहते हो वो बहुत रिकैल्सिट्रेंट है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, ठीक है। तो याद करने का बेटा ये बहुत अच्छा तरीका है कि हम ऐसे याद कर सकते हैं। सुनो आ जाओ बेटा, देखो री है, कैल्सी है और कैलकुलेटर है। तो कैलकुलेटर ट्रेंड क्या होगा बेटा? So imagine a person who has made a mistake in calculations using a calc, uh, मतलब कैल्की and is unwilling to recalculate, it shows his stubborn nature. मतलब क्या है बेटा, बार बार रिकैलकुलेट कर रहा है लेकिन हो नहीं रहा है सही और मान नहीं रहा बात को, that is called a recalcitrant. अब तो याद रहेगा कि बार बार गलती करो। आप please check my sentence also. बेटा अभिषेक प्रताप सिंह, मैं तो सबके कर लेता हूं। Recalcitrant students are not admissible in Indian defence forces. बहुत बढ़िया बेटा, नहीं है जरूरत उनकी, जिद्दी लोगों की कहीं जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ जिद हो तो बेटा वैसी हो जैसी आपने मूवीज में देखी थी जिसमें आ, सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी, है ना। अगर जिद हो तो बेटा ऐसी हो, लेकिन ऐसी जिद ना हो कि ना भाई हम काम तो करेंगे नहीं और फिर भी हम जिद्दी हैं, ठीक है। तो जिद हो तो कुछ करने वाली हो, ठीक है। आ जाओ बेटा नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं बेटा, ये गेट 21% फ्लैट डिस्काउंट। बेटा मैं आपको बता दूं थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर यानी कि कल मिडनाइट तक बेटा अगर आप online benchers का कोई भी कोर्स परचेज करते हैं तो ये बच्चों 2020 की जितनी भी मेमोरीज हैं उनको खत्म करने के लिए हमने क्या कहा, पहले तो हमारे कोर्सेज बहुत ज्यादा अफोर्डेबल हैं, लेकिन फिर भी हमें लगा कि 2021 एक नई शुरुआत है, इसीलिए बेटा we are providing you 21% discount है। लेकिन कल रात बेटा मिडनाइट तक, बस ये याद रखना, ये कोई वैसे ऑफर नहीं है, ये बस अपने बच्चों के लिए है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक की रात में अगर किसी बच्चे से कोई कोई छूट गया था, क्योंकि ऐसा रहा ना हमने ऑफर्स दिए, बच्चे उस टाइम ज्वाइन नहीं कर पाए, फिर कुछ मैसेजेस आए, तो कैसे भी करके बेटा ये एक ऑफर है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो 21% डिस्काउंट है कल रात तक, ठीक है। आ जाओ बेटा, ये सब हमारे बैचेस चल रहे हैं, इन सबको आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। अपार्ट दैट आओ हम अपना सेशन शुरू करते हैं। वेल डन, आ जाओ बच्चों। सेंटेंस है हमारा बेटा ब्रूक। अब ब्रूक क्या होता है बेटा? बर्दाश्त करना होता है, ओके।
अब बेटा ब्रूक क्या है, देखो बर्दाश्त करना, जैसे आपने कोई चीज कही, आपने यस कह दिया, हाँ बर्दाश्त कर लिया, मना कर दिया, ठीक है, दैट इज कॉल्ड द बेटा बर्दाश्त करना, ठीक है। आ जाओ तो बेटा to allow to accept something specially a difference of opinion और इंटेंशन, मतलब to allow to accept something, आप कुछ मान लेते हो, specially a difference of opinion और इंटेंशन, आपकी कोई अलग इंटेंशन है, ओपिनियन है, लेकिन फिर भी आप मान लेते हो, ठीक है, that is called the brook कर जाना। जैसे बच्चों देखो, she won't brook any criticism of a work, मतलब वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगी कोई भी क्रिटिसिज्म, ठीक है। आप में से कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मतलब घर वाले अगर ये भी कहते हैं कि ऐसा कर लो तो जल्दी से चिढ़ जाती हैं, तो आप कह सकते हो I won't brook all those things, मतलब मैं इन्हें बर्दाश्त ही नहीं करूंगा जो भी आप कहते हो। तो ब्रूक करना होता है बेटा बर्दाश्त कर लेना, okay. When it comes to the warning of ceasefire, संकेत, बहुत बढ़िया। मैं, मुझे ऐसा लगता है बेटा सुनो, जब से हमने राम को छोड़ा है सेंटेंसेस में, जैसे पहले तो होता है राम नदी में स्नान करता है, तब से बेटा हमने एक दूसरा एक <laughs> दूसरा नाउन पकड़ रखा है पाकिस्तान। मैं ये देखता हूं कि कोई ऐसा सेशन नहीं है जहां पाकिस्तान के बारे में बात ना हो, मतलब सुबह से लेकर शाम तक बेटा कुछ भी वर्ड आ जाए, चाहे जिद्दी है तो पाकिस्तान है, ठीक है, अगर हम एक्स्ट्राडाइट करेंगे तो पाकिस्तान को करेंगे, मतलब भाई साहब पाकिस्तान भी हमने दूसरा राम पकड़ लिया कि नहीं जी भाई इनके लिए छोड़ेंगे नहीं सेंटेंस हम बिल्कुल भी, है ना। <laughs> बहुत बढ़िया बच्चों, सही है सही है। Brook the behaviour of recalcitrant students, है ना बेटा, ब्रूक मतलब बर्दाश्त कर लेते हैं, ठीक है बेटा तुषार सही कह रहे हो आप, आ जाओ बढ़िया। <laughs> On this matter Philip would brook no opposition, इस मैटर पे ना Philip would brook no opposition कि वो कोई अपोजिशन नहीं मानेगा, ठीक है, ये वर्ब है बेटा कि किसी अपोजिशन को वो आ, नहीं मानेगा, ठीक समझ गए। तो ब्रूक करना किसी को भी बर्दाश्त ना करना। I won't Brook, बेटा ऐसे कह सकते हो I won't Brook, मैं बिल्कुल ब्रूक, ब्रूक नहीं करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट है बच्चे एग्जाम्पल क्या कहा गया एडिटोरियल में। बच्चों सुनो 30% एडिटोरियल, देखो आपको मैं कितना लिखता हूं 30%, आप सबको पता है कि इससे ज्यादा होता भी नहीं है कि मतलब मैं कह दूं कि आपका 50-60% तो हम ही करा देंगे, नहीं, ऑनेस्टी है बेटा। 30% एडिटोरियल बेटा हम यहां से कवर करा देते हैं, ठीक है। आज कैसे देखो बेटा, यह है ब्रूक का मतलब होता है बर्दाश्त करना, टू अलाउ और accept something specially a difference of opinion और इंटेंशन और स्मॉल स्ट्रीम। जैसे बेटा हाँ एक और बात होती है बेटा, ब्रूक एक झरना भी होता है, छोटी सी धारा होती है ना नदी की, तेज धारा जो होती है उसको भी ब्रूक कहते हैं। और एक वर्ड होता है बेटा C U double R E N T current, ये भी होता है। तो ब्रूक होता है छोटी सी धारा का बहना और करंट होता है बेटा कोई ऐसी छोटी धारा हो जिसमें पानी बहुत तेजी से बहता हो, ठीक है, दैट इज ब्रूक। तो आपने कहा बेटा रेड प्रिंसलिंग्स, ठीक है, now know that the Communist Party is in no mood to brook any disease, मतलब वो किसी मूड में नहीं है बर्दाश्त करने के, एनी डिसीज किसी भी मतभेद को, मतलब वो किसी भी मतभेद को बर्दाश्त नहीं करेंगे। Well done.
हाँ बेटा बिल्कुल शुभम ऐसे लिख सकते हैं, फार्मर्स वांट ब्रूक, बहुत बढ़िया बेटा, बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे किसी भी बिहेवियर को। अब ब्रूक का मतलब क्या होता है बेटा, टॉलरेट करना या बियर करना, यही तो है ब्रूक करना। अब ये सोचो बेटा, टॉलरेट करना बियर करना हमें याद है, आज से हमें एक और नया वर्ड समझ आ गया ब्रूक, समझ आ रहा है बेटा, आज से हमें एक और नया वर्ड समझ आ गया ब्रूक, ठीक है, बहुत बढ़िया। और बेटा क्या होगा, प्रोहिबिट कर देना, रोक देना, फॉरबिड कर देना, मना कर देना। वेल डन बच्चों, बहुत सही है कि प्रोहिबिट कर दिया और मना कर दिया, ठीक है। तो बच्चों ब्रूक याद हुआ, ठीक है, थम्स अप कर दो बेटा, ब्रूक याद हुआ। आ जाओ, रिलेट दिस टू ब्रूक, किसको बेटा, ब्रूक बॉन्ड, ठीक है, टी आती है ना, ऐसे रिलेट कर लो। तो आपने क्या किया बेटा, it's drink the tea and then you can tolerate any tension. बहुत बढ़िया बात है बेटा, ब्रुक बॉन्ड पी लो, होता था ना बड़ी टेंशन में थे, एक बार ब्रुक बॉन्ड एक कप बना के दिखा देते हैं, वो बस पीते ही सारी टेंशन खत्म, हम काम करना शुरू कर देते हैं। तो बेटा ये तो शायद नहीं भूलोगे, ब्रुक बॉन्ड का एड अपने दिमाग में रखो कि कितनी भी टेंशन हो, ठीक है, सब कुछ बर्दाश्त कर जाओगे, बस एक कप ब्रुक बॉन्ड टी पीनी है, ठीक है। चलो उनका एड भी हो गया ब्रुक बॉन्ड वालों का। आ जाओ बेटा नेक्स्ट बात करते हैं। एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं उनका फ्री में, बताओ कितनी बड़ी बात है बेटा। रीलिंग, आदमी दिखाई दे रहा है ना, ठीक है, अरे रील माने घूमना ही तो होता है, वो जो आप यूज करते हो कपड़े के लिए, स्टिचिंग के लिए, वो भी तो रील आती है, तो that is बेटा रीलिंग। दिखाई दे रहा है इसका सिर घूम रहा है, अब बेटा पैर भी चक्कर काट रहे हैं। अब रील कब करता है आदमी बेटा, सीधी सी बात है, या तो कोई कमजोरी आ जाए तब रील करता है, और बेटा कल थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर है, आपको बहुत सारे लोग मिल जाएंगे रीलिंग करते हुए। भाई बच्चों सही है ना, कल थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर है, कल हो सकता है आपको बहुत बच्चे मिल जाए जो रीलिंग कर रहे हो। तो बेटा आ जाओ समझते हैं। To move in a very unsteady way, for example because you are drunk और हैव बीन हिट, या तो किसी ने सर पे चोट मार रखी है या फिर आपने ड्रिंक कर रखी है, ठीक है। Don't brook to my criticism, बहुत बढ़िया, आ जाओ समझो। आपने कहा I punched him on the chin, मैंने उसकी चिन पे चोट मार दी, ठीक है। सेंडिंग हिम रीलिंग बैकवर्ड, मतलब घूमता हुआ पीछे जाके पड़ा, बहुत बढ़िया। साउथ इंडियन मूवीज में तो ऐसा बहुत होता है। और she was reeling after several glasses of wine, मतलब इतने सारे वाइन के ग्लासेस पी लिए कि रीलिंग कर गया, ठीक है। अब तो रीलिंग नहीं भूलोगे बेटा। देखो कल की पार्टी क्या होगी, कल के तो हमारी वोकैब की झड़ी लगा दी भाई। थर्टी फर्स्ट की पार्टी जो होगी उसके बारे में हमारे पास बहुत सारे वर्ड्स हैं। My friend Ishant Malviya was reeling when he heard that his girlfriend dissed him. क्या बात है किशन, बहुत बढ़िया बेटा, चलो सही है, रील कर गया। Amit sir is reeling now, बहुत बढ़िया मुकेश, सही है सही है, सुबह सुबह हमें रील करवा दो बेटा, बहुत सही है। <laughs> फिर पढ़ लेना सेशन, फिर मैं कहूंगा कौन सा सेशन, क्यों बच्चों आप कहोगे vocab ladder, मैं कहूँ कौन सी vocab ladder, <laughs> ठीक है, आ जाओ बढ़िया पढ़ लो बेटा। रीलिंग माने क्या होता है, इट इज लड़खड़ाना, सही है। तो आप सुबह सुबह रील करवा दो बेटा, फिर ऐसी होगा।
ठीक है। <laughs> देखो बच्चों, आ, क्या कहा गया एडिटोरियल में? एडिटोरियल में कहा गया the economy is now charting a new course due to factor, due to factors like बेटा ब्लीक इकोनॉमीज होती जा रही हैं, आउटलुक ऑफ नेशंस हो रहा है और रीलिंग फ्रॉम द पैंडेमिक, जो सबको रील कर रहा है, लड़खड़ा रहा है, किसकी वजह से बेटा? पैंडेमिक से। समझ आ गया? तो reeling is also the correct word for that one, ठीक है। इकोनॉमी रील कर गई, लड़खड़ा गई, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ बेटा, नेक्स्ट देखते हैं। रीलिंग का मतलब क्या होता है बेटा? स्टैगर करना, स्टैगर अच्छा वर्ड है बेटा। वॉबल करना, हिल जाना, ठीक है, ये भी अच्छा वर्ड है। स्टीडी माने बेटा कंफर्म्ड होता है, तो मतलब फर्म जमा हुआ। जैसे देखो, रिरेट रीलिंग टू री एलिन, मतलब अलाइन करना। When you stagger you need to realign yourself to work properly, यानी कि बार बार आपको खुद को क्या कहते हो बच्चे, अलाइन करते हो कि कम से कम ठीक से चल तो पाए। Okay, in our childhood we usually reeling fall and our mother use to pamper. बिल्कुल सही बात है बेटा, रीलिंग वो भी होता है अगर आप घूम लेते हैं बहुत देर तो आप रील कर जाते हो। वेल डन बच्चों, बहुत अच्छे। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। ऑनरस, बेटा मैं आपको बताता हूँ ये वर्ड आपसे पहले भी आ चुका है, कुछ को याद होगा कुछ को याद नहीं होगा। याद करो बेटा, आ रहा है याद नहीं आ रहा है कि ये वर्ड आपसे पहले भी सेशन में आ चुका है, ठीक है बेटा। ऑनरस क्या होगा समझो <clears throat> बेटा, ये होता है कष्टदायक। देख रहे हो आदमी, हालात बिल्कुल फटे हुए हैं, जिस बैग में सामान रखा वो भी फटा हुआ है, मतलब बिल्कुल एकदम बहुत परेशानी में दिखाई दे रहा है बेटा आदमी, ठीक है। तो पिक्चर्स याद करो, ओके, बहुत बढ़िया, वेल डन। आ जाओ बेटा, तो एग्जाम्पल क्या है देखो, needing great effort causing trouble of worry, बहुत एफर्ट की जरूरत है, कॉजिंग ट्रबल एंड वरी, बहुत परेशानी है, ठीक है। जैसे हाँ बेटा, इंडियन जीडीपी, इंडिया जीडीपी नहीं, इंडियन जीडीपी इज रीलिंग इन 2020, बिल्कुल सही बात है बेटा, सिर्फ इंडिया नहीं, वर्ल्ड्स जीडीपी इज रीलिंग, पूरी दुनिया की इकोनॉमी लड़खड़ा गई। आ जाओ, she found the duties of motherhood onerous, मतलब उसको लगा कि जो मदरहुड की ड्यूटीज है ना वो कैसी है, ऑनरस है, यानी कि वो बहुत कष्टदायक है मदरहुड को निभा पाना, ठीक है, बिल्कुल। The tax bill was aim to lifting the onerous tax burden, ये जो आपके पास बहुत ज्यादा टैक्स बर्डन है ना बेटा, इसको कम करा जा रहा है from the back of the middle class. ये जो नया टैक्स बिल है, द टैक्स बिल वाज एम्ड, मतलब हमने जो नया टैक्स बिल एम किया है, एम एट, वो लिफ्ट करेगा, आसान कर देगा ऑनरस टैक्स बर्डन, ये जो आपका बहुत कष्टदायक टैक्स बर्डन है ना उसको थोड़ा सा कम कर देगा, ठीक है बेटा। ऑनरस टाइम बिल्कुल कष्टदायक टाइम था, बिल्कुल सही बात है, 2020 जो थी पूरी ऑनरस थी, ऑनरस। आ जाओ बेटा, करते हैं आगे। Needing great effort causing trouble of worry, let's see the wolf warrior series आई थी ना, wolf warrior, in which the Chinese assume the onerous responsibility of saving the world. वो मतलब ये दिखाते हैं कि उनके ऊपर सबसे ज्यादा कष्टदायक रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसकी, सेविंग द वर्ल्ड की, मतलब पूरी जान लगा रहे हैं दुनिया को सेव करने में। वुल्फ वॉरियर आपने देखी होगी सीरीज, ठीक है। वेल डन बच्चों, एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दो, बहुत बढ़िया।
बहुत अच्छे बच्चों, आ जाओ नेक्स्ट बात करते हैं। सिनोनिम्स ऑफ ऑनरस क्या हो सकते हैं बेटा? बर्डन सम हो सकता है, इनकॉन्वीनियंट हो सकता है, ठीक है। बर्डन सम होगा, इनकॉन्वीनियंट होगा बेटा। अपोजिट क्या होगा? एफर्टलेस, काम करना ही नहीं है। अनडिमांडिंग, जिसकी कोई डिमांड नहीं होती है। <clears throat> हाँ बेटा, onerous people run long race, बिल्कुल सही बात है। ऐसे लोग बेटा जिनके ऊपर बहुत प्रेशर होता है ना, या जो बहुत बर्डन रखते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज रखते हैं, वो लंबी रेस के घोड़े बन जाते हैं। It sound like O on E R us, मतलब that is onus. Onus मतलब which is something on us, मतलब मेरे ऊपर है। तो आप ऐसे सुनो, बस बात करना है बेटा, ऑन अस दो वर्ड याद कर लो। ऑनरस मतलब ऑन अस, सब कुछ हमारे ऊपर है, यानी कि पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर है, मुझे ही सब कुछ करके दिखाना है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, बेलिकोसिटी, ये वर्ड सुनो, आपने पढ़ा होगा बेटा बेलिकॉज, याद आ रहा है बेलिकॉज, और आपने पढ़ा होगा बेली बेलिजरेंट। बेटा ये दोनों वर्ड में बैली आता है, बैली इज फॉर वॉर, लड़ने के लिए आता है, ठीक है। तो ऐसे समझ लो बेटा बेलिकोसिटी क्या होता है, लड़ाई का प्रेम, यानी कि ऐसा आदमी जो लड़ने के मूड में रहता हो, ऐसा फ्रेंड आपका जरूर हो सकता है एक ना एक हंड्रेड परसेंट। आप बेटा अभी उसका नाम रख दो बेलिकॉस, ठीक है। उसके अंदर बेलिकोसिटी है, यानी कि एक फ्रेंड होगा जो हमेशा ही कहता होगा भाई झगड़ा कहाँ हो रहा है, और नहीं हो रहा है तो करेंगे बेटा आज, ठीक है ना, बहुत दिनों के खाली बैठे, तो that is called the bellicosity, ठीक है। जय हो माधुरी, आ जाओ। तो बेलिकोसिटी का मतलब है बेटा लड़ाई का प्रेम होना, the fact of having और showing the desire to to argue और फाइट, मतलब आपके अंदर आदत है लड़ने की, that is called your bellicosity, ठीक है। हाँ बेटा <laughs> जो भी हो आपका ना नाम भी है फूफा जी, क्या बात है, नूरी के फूफा जी हैं बेटा, उनको तो अलग हटा दो, वो तो हमेशा मूड में रहते हैं, जीजा फूफा लड़ने के मूड में रहते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि वो तो होते हैं क्या बेटा, स्क्वायर पैग होते हैं, क्या आप उन्हें फिट नहीं कर सकते, कभी भी आ जाओ। The senator brought his trademark bellicosity to his press conference in the Capitol. मतलब क्या हुआ, द सीनेटर ब्रॉट लेके आता है his trademark bellicosity, मतलब बेटा किसका, झगड़े के मूड में, टू हिज प्रेस से। आगे देखो, few people will talk to him about the frightening bellicosity, मतलब फ्राइटनिंग बेलिकोसिटी, कुछ लोग हैं in the mood of about the about his frightening bellicosity, यानी कि वो अपनी जो अंदर कामना है ना लड़ने की, उसको दिखाना चाह रहे हैं। जैसे फार्मर का बिल चल रहा है, कुछ बेचारे चुपचाप बैठे हैं, लेकिन कुछ तो ऐसे हैं ना जो टावर पे चढ़ गए, है ना, दे शो द बेलिकोसिटी कि कुछ तो करेंगे बेटा, कुछ करके दिखाएंगे। जैसे quizzed about the verbal bellicosity, बेटा वर्बल बेलिकोसिटी मतलब मुंह से लड़ने का मूड, ठीक है। लड़कियों के लिए यूज कर सकते हो कि वर्बल बेलिकोसिटी बहुत होती है, बस ऐसे ही कहां सुनी मैं लड़ लेती है, ठीक है। आ जाओ बेटा आगे बात करते हैं। बेलिकोसिटी का मतलब होगा बेटा कॉम्बेटिवनेस, यानी कि कॉम्बैट होना बेटा। पर पग्नेसिटी होता है a natural disposition to disposition to be hostile. एक ऐसी आपके अंदर नेचुरल डिस्पोजिशन है जिसमें आपका हमेशा मन लड़ने का ही करता है, हॉस्टाइल रहने का ही करता है, ठीक है। दैट इज कॉल्ड बेटा पग्नेसिटी। ओके, एफेबिलिटी और एमिएबिलिटी, यानी कि लवेबल होगा बेटा, एफेबल होता है, एमिएबल होगा। तो बेली प्लस कॉज मतलब मिला लो कि बेटा आपका मूड हमेशा लड़ने का करते रहता है, ठीक है। अब आ जाओ बेटा वर्ड पे ब्रिसल। बहुत मुश्किल वर्ड नहीं है बेटा ब्रिसल्स। ब्रिसल्स आपने सुने होंगे, ब्रश यूज करते हैं तो ब्रश के जो ब्रिसल्स होते हैं, कहते हैं ना बड़े सॉफ्ट ब्रिसल्स हैं, इसके ब्रिसल्स बहुत टफ हैं, ठीक है। Is in the blood of, क्या बात है बेटा, ब्लड में ही है लेफ्टिनेंट ड्यूक, पता नहीं किसके ब्लड में बता रहे हो। तो बेटा अ शॉर्ट स्टिफ हेयर होते हैं या टू रिएक्ट एंग्रीली, दो मतलब होते हैं, ठीक है। दोनों देखो पिक्चर दिखाई गई है, ये ब्रिशल की पिक्चर है और ये बेटा देखो ये इतनी जोर से चिल्लाया कि इसको बेचारे को अपने कान बंद करने पड़ गए। That is also called the bristle. देखो क्या है, the old woman had a few grey bristle spot sprouting from her chin, मतलब बूढ़ी औरत के बेटा चिन पे कुछ छोटे छोटे से बेटा क्या आ गए, ब्रिसल्स आ गए। आपने देखा होगा कि बूढ़े आदमी जो होते हैं उनके चेहरे पे कभी-कभी बाल निकल आते हैं, लेडीज के भी निकल आते हैं, ठीक है, औरतों के भी। तो that is called the grey bristle होगा। आगे आ जाओ, the best quality men's shaving brushes are made from badger bristle, मतलब इस ब्रिसल से बेस्ट क्वालिटी के शेविंग ब्रशेस बनाए गए हैं। आ जाओ, एक बेटा ये वर्ब का एग्जाम्पल देखो, he bristled at her suggestion that she should teach her how to use the program, मतलब ही ब्रिसल्ड, वो बहुत तेज चलाया at her, at her suggestion पे, दैट कहता है कि he should teach her how to use the program, कि वो उसे बताएगा कि प्रोग्राम को कैसे यूज करना है, ठीक है। तो बेटा ब्रिसल करना चिल्लाना भी होता है। ये वर्ड आपको जो लास्ट वाला ही अच्छा लगेगा, क्योंकि सुनो कितना आसान है बेटा, ब्रिसल हमें पहले से पता है और नाराज होने के लिए भी ब्रिसल आता है, ठीक है। तो इसका मतलब ब्रिसल के दो मतलब हो गए जो हमें पता चल गया। वेल डन, आ जाओ बेटा। एडिटोरियल क्या कहता है देखो, एडिटोरियल कहता है बेटा today China aspire to be a global power but bristles at criticism. Bristles करता है, नाराज हो जाता है किसके ऊपर बेटा, जब कोई इसको क्रिटिसिज्म करता है, यानी कि बताता है डोमेस्टिक और फॉरेन कैसे भी करके। तो चाइना एस्पायर करता है टू बी ग्लोबल पावर, यानी कि सोचते हैं, एस्पिरेंट होता है ना बेटा, एस्पायर करना, इच्छा रखना, टू बी ग्लोबल पावर, कि हम बनेंगे तो ग्लोबल पावर, लेकिन इतनी सी बात पे नाराज हो जाते हैं अगर कोई तुम्हें यह बता दे कि भाई तुम सही काम नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो इतनी बात पे तुम बेटा नाराज हो जाते हो, that is called the bristle. Okay, आ जाओ बेटा, ब्रिसल के लिए क्या होगा, विस्कर होगा या ब्रिडल होगा, दोनों बातें सही है बेटा, जेंटली और काम होगा, ठीक है। आ जाओ, अब मैं आपको बताता हूं कुछ हेडलाइंस, जल्दी से देखो बेटा इनको और खत्म करते हैं सेशन, आज तो बहुत देर हो गई। ओके आ जाओ, Four states being dry run for roll out of vaccine. बेटा एक साथ दो फ्रेजेस, ड्राई रन एक फ्रेज होती है बेटा, रोल आउट होती है। दो, देखो दोनों का मतलब। ड्राई रन का मतलब होता है बेटा अ कंप्लीट प्रैक्टिस और अ परफॉर्मेंस और way of doing something before the real one, मतलब एक बेटा ऐसी परफॉर्मेंस जिसे हम करते हैं, ठीक है, कुछ परफॉर्म करना, प्रैक्टिस करना। तो आपने कहा the four states being begin करती हैं ड्राई रन, वो प्रैक्टिस करेंगे, शुरुआत करेंगे किसके लिए बच्चे, रोल आउट करने के। रोल आउट करना होता है officially launch to introduce a new product और सर्विस, मतलब वैक्सीन जब रोल आउट होगी यानी कि लॉन्च होगी तो वो ट्राई करेंगे कि कैसे उसको अप्लाई किया जाए, प्रैक्टिस किया जाए, ठीक है बेटा। अच्छे वर्ड लगे दोनों याद कर लेना बेटा। मतलब ड्राई रन करना क्या होगा बेटा, ड्राई रन प्रैक्टिस करना, कंप्लीट प्रैक्टिस और परफॉर्मेंस, और बेटा रोल आउट करना होता है प्लान को ओपन कर देना। दो फ्रेजल वर्ब है, नोट कर लो, बहुत काम किए। नेक्स्ट आ जाओ बच्चे, ये है Palaniswami rules out a coalition government. बेटा रूल आउट का कम-, क्या मतलब होता है, पहले रूल आउट समझो। रूल आउट का मतलब होता है बेटा एक्सक्लूड करना या एलिमिनेट कर देना, हटा देना। कोलिएशन का मतलब ये वर्ड बहुत बार आज को है बेटा, जब लोग धोखे से आपस में जुड़ते हैं एक दूसरे को फ्रॉड करने के लिए, कोलिएशन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, mouth cancer prevalence high among Tanjavur women. बेटा इनके अंदर ये बहुत ज्यादा पाया जाता है, तो प्रीवेलेंस होता है बहुत ज्यादा, तो द फैक्ट ऑफ एग्जिस्टिंग और being very common at a particular time और इन अ पर्टिकुलर प्लेस, ठीक है। तो ये दोनों बेटा वर्ड बहुत काम के थे, इन्हें जरूर नोट कर लेना, ठीक है। ये बच्चों हिंदू का एडिटोरियल है, जो बच्चे पहले दिन जुड़े हैं वो सुन लो। ये रेड कलर के वर्ड बेटा आपको करा दिए गए हैं, बाकी आपको एक बार ये रीड करना है और कल जब आप क्लास में आएंगे तो बेटा इसी से टेस्ट होगा। आज के क्वेश्चंस के आंसर यहां मेंशन्ड हैं। ये बच्चों हमारे प्लान्स हैं, इन सारे प्लान्स को आप नोट कर लेंगे, ठीक है। और ये बच्चे ऑफर जरूर अवेल कर लेना, ट्वेंटी, uh, ट्वेंटी वन परसेंट है बेटा, लेकिन थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक। कोड होगा ओ बी टू, मतलब online benchers 2021। तो बेटा कोड जरूर यूज करें, वरना आपको कोई ऑफर नहीं मिलेगा, ठीक है। So thanks for watching the class. बेटा आपको सेशन कैसा लगा आप जरूर कमेंट सेक्शन में छोड़े। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye, जय हिंद।